नमस्कार, मैं अल्पना, मेरे चैनल प्यारी बिटिया रानी में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके लिए बनाऊँगी पास्ता। पास्ता तो आप घर में डेली बनाते हैं और खाते हैं और सबको बहुत पसंद आता है, लेकिन आज जो हम पास्ता बनाएँगे ठेले वाले तरीके से बनाएँगे। जैसा कि आप घर में चाहे जितना पास्ता बनाइए, लेकिन हम ठेले पे बार बार खाने के लिए जाते हैं। तो ऐसा सीक्रेट्स वो क्या डालते हैं कि हम ठेले का पास्ता खाना बहुत पसंद करते हैं। तो चलिए आज हम उसी तरह से पास्ता आपको बना के दिखाएँगे जैसा कि ठेले वाला बनाते हैं, और ठेले वाले का पास्ता बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट बनता है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, कढ़ाई रख देंगे गर्म होने के लिए और उसी में पानी डाल देंगे। और पानी हमारा गर्म हो गया, उसमें हम एक चम्मच नमक डालेंगे और थोड़ा सा एक छोटे चम्मच से तेल डाल देंगे। और जब पानी में अच्छी तरह से उबाल आने लगेगा तब इसमें हम पास्ता डाल देंगे। ये हमने एक सौ ग्राम के लगभग पास्ता लिया है और डाल के इसको इस तरह से चला देंगे। चलाने से क्या होगा कि पास्ता हमारा जो है चिपकेगा नहीं। जब तक उबाल ना आए थोड़ा सा इसको हल्का चलाते रहें और जब खूब अच्छी तरह से उबाल आ जाए तो एक बार हाथों से निकाल के आप पास्ते को चेक कर लीजिए। जब पास्ता हमारा पक जाए तब हम इसको छान लेंगे। पास्ता तो हम घर में हमेशा बनाते हैं और सबके घरों में बनता है, बिल्कुल कॉमन सी चीज़ है। लेकिन इस तरह से आज आप पास्ता बनाइए जैसा हम बता रहे हैं, जैसा कि आप घर में बच्चे ठेले वाले के पास खाने जाते हैं और बहुत पसंद करते हैं, उस तरह से पास्ता आज हम बनाएँगे कि वो क्या डालते हैं ऐसी चीज़। तो ये देखिए हमारा पास्ता अच्छी तरह से अब पक चुका है। अब इसको हम छान के निकाल लेंगे। ये देखिए हमने पास्ता को बिल्कुल छान के निकाल लिया है। अब इसमें हम थोड़ा सा तेल डाल देंगे। अगर आपको तुरंत बनाना है तो आप इस तरह से बना सकते हैं, और या तो आपको 10 से 15 मिनट के लिए रखना है, आधे एक घंटे के लिए, तो पास्ते को आप उबाल के उसमें थोड़ा सा तेल डाल के इस तरह से अगर मिक्स कर देंगे फ्रेंड्स, तो ये आपके पास्ते बिल्कुल चिपकेंगे नहीं और खिले खिले रहेंगे। क्योंकि ठेले वाले क्या करते हैं ना कि क्योंकि उन्हें दिन भर बनाना रहता है, तो इस तरह से थोड़ा सा उसमें ऑयल डाल देते हैं और डाल के मिला देते हैं। सेंटेड ऑयल नहीं डालना है, नॉर्मल कुकिंग ऑयल डालना है। अब हम उसी कढ़ाई को फिर से गर्म करेंगे, उसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे। तेल डालने के बाद ये देखिए हमने थोड़ा सा प्याज, एक प्याज, गाजर, पत्ता गोभी, शिमला मिर्च और अदरक काट के तैयार कर लिया है। सबसे पहले हम प्याज डालेंगे। प्याज को बिल्कुल छोटा-छोटा काटना है और ये ध्यान रखें कि प्याज को हमें बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बहुत हल्का भूनना है। सारी जो भी सब्जियां हम डालेंगे बिल्कुल हल्का उसको भूनना है। जैसा कि आप देख रहे हैं हमारी प्याज हल्की हल्की भून गई है। अब इसमें हम डालेंगे अदरक। तो अदरक को भी हमने काट के तैयार कर लिया था, तो इस तरह से अदरक को भी डालेंगे और डाल के मिला देंगे। और जो भी तेल आप खाते हो वो तेल से आप बना सकते हैं, बटर से भी बना सकते हैं, घी से भी बना सकते हैं, लेकिन हम तेल से बना रहे हैं। अब इसमें हम जो शिमला मिर्च और गाजर काट के रखे थे, हम थोड़ा सा गाजर डालेंगे इसको बिल्कुल हेल्दी बनाने के लिए, पौष्टिक बनाने के लिए, बच्चों के लिए बना रहे हैं तो। ये देखिए इस तरह से डालेंगे और डाल के इसको मिलाएँगे। इसको भी बहुत ज़्यादा आपको सारी सब्जियों को बहुत नहीं भूनना है, हल्का ही भूनना है इसको। और ढक्कन लगा के हम नहीं पकाएँगे क्योंकि अगर हम ढक्कन लगा देंगे तो इसका कलर जो है बिल्कुल डार्क हो जाएगा और उतना अच्छा कलर नहीं रहेगा। तो इसलिए अब हमने जो टमाटर बारीक काट के रखा था, दो टमाटर, उसे भी डाल के इस तरह से मिलाएँगे। कुछ लोग ढक्कन लगा देते हैं, ढक्कन लगाने से क्या होता है, इसका कलर जो है वो काला हो जाता है। तो हम ढक्कन नहीं लगाएँगे, इसमें थोड़ा सा हम नमक डाल देंगे टेस्ट अनुसार, जिससे हमारी सब्जियाँ अच्छी तरह से पक जाएँ। ये देखिए इस तरह से डाल के इसको हम मिलाएँगे। जब भी आप Chaumin, पास्ता कुछ भी बनाइए तो गैस की आंच थोड़ा सा तेज़ रखिए, बहुत कम आंच में आपको नहीं बनाना है। देखिए इस तरह से हमने बिल्कुल फ्लेम, फुल फ्लेम में हम इसको बना रहे हैं। हमारे टमाटर और जो शिमला मिर्च है अच्छी तरह से गल गई हैं। अब हमने रखा है लहसुन, इसको हमने लहसुन को आठ दस कली लिया था, लेके इसको कूट लिया है और थोड़ा सा पानी डाल के इसको रखा है। अभी इसको हम बताएंगे कि इसको हम क्या करेंगे। तो ये देखिए इस तरह से सब्जियों को डालेंगे और डाल के मिलाएंगे। जब तक हमारी सब्जियां इधर पक रही हैं तब तक हम देख लेते हैं हमारा जो पत्ता गोभी है इसको भी अब हम डाल देंगे और डाल के इसे भी मिला देंगे, क्योंकि पत्ते बहुत जल्दी से पक जाते हैं इसलिए इसको थोड़ा सा हम लास्ट में डाल रहे हैं। फिर डालेंगे, डाल के मिला देंगे। अब एक चम्मच इसमें हम टमाटो केचप डालेंगे और एक चम्मच ग्रीन चटनी, जो मिर्च वाली चटनी होती है, तीखी चटनी, और डाल के इसको हम मिला देंगे। सारी सामग्री को हम मसालों में डालेंगे। डालने से क्या है, ये जब हम इस पे पास्ता डालेंगे तो उसका टेस्ट बहुत अच्छी तरीके से आएगा और फिर जब हम पास्ता खाएंगे तो हमें चटनी भी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एक चम्मच हम इसमें पास्ता मसाला डालेंगे, उसे भी डाल के मिला देंगे। अब थोड़ा सा गैस की आंच हम कम कर देंगे और सारी सब्जियां हमारी बिल्कुल हल्की हल्की पक गई हैं। और आप फ्रेंड्स देख सकते हैं कि इसका कलर बहुत अच्छी तरह से, बिल्कुल कलर वही कलर है जिस तरह से हमने सब्जियों को डाला था। अगर आप इसको ढक देंगे तो इसका कलर थोड़ा सा काला हो जाएगा। ये देखिए अब हमारे पास्ते बिल्कुल खिले खिले पास्ते हैं क्योंकि हमने थोड़ा सा तेल लगा दिया था। और डाल के इसको इस तरह से मिला देंगे। थोड़ा सा गैस की आंच कम रखें और धीरे धीरे इसको उलट पलट के अच्छी तरह से मिक्स कर दें। पास्ता हमारा बन के बिल्कुल तैयार हो चुका है।
खूब अच्छी तरह से मिलाना है। जब हम अच्छी तरह से मिला देंगे तो हमारे पास्ते का कलर भी खूब अच्छी तरह से आ जाएगा और टेस्टी भी बनेगा। अब जो हमने लहसुन लिया था, लहसुन को हमने थोड़ा सा कूट के उसमें हम पानी डाल के रखे थे। अब इसको हम ऊपर से डालेंगे। पकने के बाद डालना है। इससे डालने से क्या है, इसका स्वाद बहुत बहुत अच्छी तरह से आएगा। जो ठेले वाले हैं ना, वो क्या करते हैं कि लहसुन का पानी रखते हैं और उसी पानी को ऊपर से डालते हैं, जो उसका स्वाद बहुत अच्छी तरह से आता है और हम बार बार ठेले पे खाने के लिए मजबूर होते हैं। तो आप भी एक बार इस तरह से लहसुन का पानी डालें या लहसुन को कूट के ही थोड़ा सा पानी डाल के उसको पकने के बाद ऊपर से डालें और फिर आप पास्ते को खाएँ तो बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा पास्ता बिल्कुल अच्छी तरह से बन के तैयार हो चुका है। अब इसमें हम थोड़ा सा हरा धनिया ऊपर से डाल देंगे। अगर आप पसंद करते हो तो डालें, ना पसंद करते हो तो स्किप कर सकते हैं, लेकिन हमें बहुत पसंद है इसलिए हम डाल रहे हैं। ये देखिए पास्ता बन के तैयार हो गया है। तो हम आपके लिए ऐसी ही छोटी छोटी चीज़ें जो हम बनाते तो हमेशा घर में हैं, लेकिन उसका सीक्रेट हमें नहीं पता रहता है, तो हम इस तरह से बना लेते हैं तो उतना अच्छा वो टेस्टी नहीं बनता है। तो देखिए पास्ता हमारा बिल्कुल बन के तैयार है और जब आप इसको खाएंगे ना तो फ्रेंड्स आप इसका स्वाद आप भूल नहीं पाएंगे और बार-बार आप इस तरह से बनाएंगे। तो जब भी आप पास्ता बनाइए तो उसमें लहसुन का पानी ज़रूर डालिए। कुछ लोग लहसुन काट के भी डालते हैं, लेकिन हम लहसुन काट के नहीं डालते हैं, हम ऊपर से उसका पानी डालते हैं। तो ये बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी बनता है। तो जो भी आप बनाने की तरीके को देख रहे हैं, अगर पसंद आए तो हमें कमेंट करके बताएं कि आप पास्ता किस तरह से बनाते हैं। और एक बार इस तरह से पास्ता बनाइए, खाइए अपने बच्चों के साथ, परिवार के साथ, बिल्कुल मन से बनाइए, दिल से बनाइए तो बहुत ही अच्छा बनेगा। तो बने रहिए हमारे चैनल पर, देखते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम किसी नए रेसिपी के साथ। हमारा चैनल देखने के लिए आप सबका बहुत-बहुत धन्यवाद।